हेलो मेरे प्यारे बच्चों तो आज हम करने वाले हैं class 8 का NCERT मैथ्स, जिसमें चैप्टर नंबर है एट और एक्सरसाइज है 8.4। आई होप आपने इससे पहले की सारी एक्सरसाइज को देखा होगा एंड आपका जो डाउट था वो सब अच्छे से क्लियर हुआ होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा, ग्रुप में शेयर भी किया होगा। और अगर नहीं किया है जिस किसी ने भी, उससे मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, एक टीचर होने के नाते, एक बड़ी बहन होने के नाते, जो भी आप मुझे मानते हैं, बस वो होके मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करो और शेयर करो। तो चलो इसको करते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इससे पहले हमने मोनोनॉमियल्स किए थे, अब ये बायोनॉमियल्स है। मोनोनॉमियल्स में सिर्फ एक एक्सप्रेशन होती है, एक एक तरीके से अल्फाबेट और नंबर्स होते हैं। बायोनॉमियल्स में ये दो चीजें होती हैं, ठीक है। इससे पहले वाले जो थे मोनोनॉमियल्स के हमने मल्टीप्लाई किए थे। अब इसमें देखते हैं बायोनॉमियल्स के मल्टीप्लीकेशन करने हैं, राइट। जैसे इसमें टू एक्स प्लस फाइव है, उसमें सिर्फ टू एक्स फाइव रहा होगा कॉमा करके, है ना, तो वो मोनोनॉमियल्स था। आई होप आपको ये समझ में आया होगा बायोनॉमियल्स एंड मोनोनॉमियल्स। अब इसको कैसे मल्टीप्लाई करेंगे वो करके देखते हैं हम। सो, इस क्वेश्चन में देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीप्लाई है। देखो तो पहले टू एक्स का मल्टीप्लाई इस दोनों में होगा। डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी पता है ना आपको, बस उसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। फिर इस प्लस फाइव का मल्टीप्लाई इन दोनों में होगा। कैसे? टू एक्स का मल्टीप्लाई करना है हमें फोर एक्स माइनस थ्री में, ठीक है। उसके बाद ये प्लस फाइव है तो यहाँ पे प्लस फाइव लिखो। अब इस प्लस फाइव का मल्टीप्लाई इन दोनों में होगा, तो just four x minus three. इतना समझ में आया? अब नाउ इस टू एक्स का इसमें कर दो, टू फोर जा एट, एक्स इंटू एक्स करोगे तो एक्स स्क्वायर, राइट। अब यहाँ पे माइनस है और ये अपने आप में प्लस है, तो टू थ्री जा सिक्स, माइनस हो जाएगा ना, टू थ्री जा सिक्स एक्स, ये कर दिया हमने। अब ये प्लस फाइव है तो प्लस फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी एक्स। अब यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, तो plus minus minus and five three जा फिफ्टीन। अब देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ यही दोनों सेम वेरिएबल्स है, है ना, ट्वेंटी एक्स और सिक्स एक्स, ये लाइक टर्म्स हैं। तो यहाँ पे six x minus six and plus twenty x में क्या होगा, प्लस माइनस माइनस होता है, तो एट एक्स स्क्वायर लिखो और साइन किसकी रहेगी, बड़े वाले की, तो ट्वेंटी है प्लस, तो यहाँ प्लस, और ट्वेंटी में से सिक्स जाएगा तो फोर्टीन, प्लस माइनस माइनस ना, तो फोर्टीन एक्स और ये माइनस फिफ्टीन। तो ये हमने क्वेश्चन इतने आसानी से कर लिया, बस इतना ही था, है ना। सेकंड क्वेश्चन है y माइनस एट का मल्टीप्लाई करना है थ्री वाई माइनस फोर में, तो जस्ट लिखो y का मल्टीप्लाई किसमें करना है, three y minus four minus eight, तो यहाँ माइनस, फिर माइनस एट का भी मल्टीप्लाई इसमें करना है तो थ्री वाई माइनस फोर। इस तरीके से करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो पहले इसको लिखो। अब क्या होगा, y इंटू थ्री करोगे तो थ्री वाई स्क्वायर, राइट, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, तो y इंटू फोर तो माइनस फोर वाई, ठीक है, माइनस फोर वाई। अब यहाँ माइनस है तो माइनस एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का वाई माइनस माइनस क्या होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और एट फोर जा थर्टी टू, तो प्लस का थर्टी टू, राइट। अब देखो यहाँ माइनस और ये माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये माइनस ट्वेंटी एट वाई हो जाएगा और ये थ्री वाई स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ प्लस थर्टी टू हो जाएगा। देखा हमने कितने आसानी से कर लिया। आई होप आपको ये समझ में आया होगा, राइट। देखो 2.5 L minus 0.5 M and 2.5 L plus 0.5 M, तो ये एक फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड है। कौन सा formula? A square minus B square की वैल्यू होती है ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो आपको देख के नहीं लग रहा है यही है, देखो ये ए हो गया और ये बी हो गया, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी। तो इसको भी तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं ना, अगर उसने ए माइनस बी ऐसे और ए प्लस बी इस तरीके से दिया है तो क्या हम ये नहीं बना सकते इसी का? बिल्कुल बना सकते हैं। तो देखो ए की जगह लिखो 2.5 एल का स्क्वायर माइनस बी की जगह 0.5 एम का स्क्वायर हो गया ना हमारा A square minus B square, right. अब देखो ए स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, 25 का स्क्वायर होता है 625 एल स्क्वायर, पॉइंट लग जाएगा 6.25 हो जाएगा, माइनस फाइव का स्क्वायर क्या होता है, 25 होता है, बट 0.5 है ना तो 2.5 हो जाएगा और एम स्क्वायर। तो देखा हमने कितने अच्छे से कर लिया। जस्ट आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए, A square minus B square की वैल्यू क्या होती है और उसी फॉर्मूले के ऊपर ये बेस्ड है, राइट। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। ए प्लस थ्री बी का मल्टीप्लाई एक्स प्लस फाइव में करना है, तो अब इसमें कोई भी मैच नहीं करना, कोई भी फॉर्मूला फॉर्मूला नहीं लग सकता, तो सिर्फ हमें इसमें मल्टीप्लाई करना है। तो लिखो ए का मल्टीप्लाई पहले एक्स प्लस फाइव में करो और प्लस ये फाइव है, ठीक है। थ्री बी का मल्टीप्लाई फिर से एक्स प्लस फाइव में करो, राइट। अब ए इंटू एक्स करोगे तो ए एक्स हो जाएगा प्लस फाइव ए, प्लस है तो यहाँ भी प्लस थ्री बी इन एक्स हो जाएगा, three B x, right, three into इसमें प्लस थ्री फाइव जा फिफ्टीन और ये बी हो जाएगा, राइट। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कैसे किया। अब देखो इसमें क्या क्या मैच कर रहा है, कुछ मैच कर रहा है क्या? मुझे तो नहीं दिख रहा है, क्योंकि ये अलग है टर्म्स, ये भी अलग है, ये अलग है, तो सिर्फ ये इसका आंसर हो जाएगा। जब कुछ भी मैच नहीं कर रहा तो आप किसको प्लस करोगे, है ना, तो सिर्फ ये इसका आंसर हो जाएगा। तरीके से ये क्वेश्चन नंबर फाइव करना है, two P Q plus three Q square and three P Q minus two Q square. अब इसमें भी कर दो इसका मल्टीप्लाई, सिंपली डिस्ट्रीब्यूट करो, टू पी क्यू का मल्टीप्लाई पहले थ्री पी क्यू में होगा माइनस टू क्यू स्क्वायर और प्लस थ्री का मल्टीप्लाई थ्री क्यू स्क्वायर, फिर से थ्री पी क्यू में in minus two Q square अब मल्टीप्लाई कर दो। टू थ्री जा six P square and Q square क्योंकि दो पी हो गया ना मल्टीप्लीकेशन में पावर ऐड होती है। तो ये अपने आप में तो वन पावर ही होगी ना तो ये हो जाएगा। माइनस टू टू जा फोर पी एंड क्यू ये एक है, ये दो है तो क्यू की पावर थ्री हो जाएगी। प्लस थ्री थ्री जा नाइन क्यू पी क्यू तो यहाँ पे पी हो जाएगा और क्यू की पावर क्या हो जाएगी? थ्री हो जाएगी। Right minus plus minus minus three two जा सिक्स और क्यू की पावर दो है और ये क्यू की पावर दो तो क्यू की पावर क्या हो जाएगी? फोर हो जाएगी। अब पहले लिखो six P square and Q square. अब ये देखो, ये और ये दोनों सेम है ना, ये लाइक टर्म्स है, पी पी और क्यू क्यू। तो यहाँ पे प्लस माइनस माइनस होता है तो नाइन में से फोर जाएगा तो फाइव पी क्यू की पावर थ्री। साइन किसकी रहेगी? बड़े की तो यहाँ प्लस हो जाएगा और ये माइनस सिक्स क्यू की पावर फोर। ये था क्वेश्चन नंबर फाइव, राइट? उन्होंने बोला है इसका मल्टीप्लाई इसमें करना है, यहाँ पे ब्रैकेट के बाहर फोर है तो पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसका क्या हो जाएगा? Four A square minus four two जा एट हो जाएगा, ऊपर मल्टीप्लाई होगा तो eight upon three B square. अब ये हो गया ना, अब इसका मल्टीप्लाई इसमें करो, है ना, देखो थ्री बाई फोर का A square plus three B square simply. अब three by four A square की का मल्टीप्लाई इसमें कर दो, three by four A square multiply four A square minus eight by three का बी स्क्वायर, फिर प्लस थ्री बी है, थ्री बी स्क्वायर की मल्टीप्लाई इसमें करो, four A square minus eight by three B square, इतना लिख दिया। अब सिंपली आपको क्या करना है, सिर्फ मल्टीप्लाई करना है। थ्री फोर जो ट्वेल्व बाय फोर, ए की पावर टू, ए की पावर टू, तो ए की पावर क्या हो जाएगी फोर, माइनस है तो माइनस थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, फोर थ्री जा twelve, A square B square, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस थ्री फोर जा twelve, A square B square, A square B square, minus eight, ये प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और नीचे three, B square B square, तो बी की पावर क्या हो जाएगी फोर हो जाएगी। अब देखो यहाँ पे कौन कौन सा डिवाइड हो रहा है, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री हो गया, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर होता है, टू हो गया, और यहाँ पे थ्री एट जा होता है ट्वेंटी फोर। अब जो जो बचे हैं वो पहले लिख लो। यहाँ पे three A square, three A की power four minus two A square B square plus twelve A square B square minus eight B की पावर फोर। अब ध्यान से देखो, थ्री ए स्क्वायर और यहाँ प्लस माइनस माइनस होता है तो टेन में से टू जाएगा क्योंकि ये सेम है ना लाइक टर्म है। ए स्क्वायर यहाँ भी ए स्क्वायर यहाँ भी बी स्क्वायर यहाँ भी तो ये सेम है। तो यहाँ पे टेन ए स्क्वायर हो जाएगा और बी स्क्वायर हो जाएगा। साइन किसकी रहेगी? बड़े वाले की तो इसलिए यहाँ पे प्लस हो जाएगा। और ये माइनस है तो माइनस एट बी की पावर फोर। तो ये है हमारा आंसर, राइट? आई होप आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर टू में फाइंड द प्रोडक्ट, इसमें भी दो वो है एक्सप्रेशन है, बायोनोमियल्स है, ये भी बायोनोमियल्स था। तो जैसे हमने ये मल्टीप्लाई किया ना, सेम ये भी मल्टीप्लीकेशन है। तो ये आपका होमवर्क है, इसका मुझे आंसर कमेंट करना। लेकिन अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए भी कमेंट करना कि मैम मुझे समझ नहीं आया, प्लीज मुझे बता दो, तो मैं उसी टाइम आपको वीडियो बना के बता दूंगी। बिल्कुल इजी है, पावर ऐड हो जाएंगी जो भी पावर है मल्टीप्लीकेशन में, एंड बिल्कुल इसी की तरह है, ठीक।